हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और ये जो आज का क्लास है, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे सर बनफूल भाग 1 सर पढ़ा दीजिए। तो बनफूल भाग 1 और बनफूल भाग 2 भी पढ़ाया जाएगा, वो JPSC में पढ़ना है मेंस के लिए। और बात रही बनकेवरा भाग 1 पहले पढ़ना था, वो उसका भी क्लास करा दिया गया है, ठीक है। जितने भी क्लास है सारे क्लास नागपुरी का हो जाएगा, जैसे मंजर भाग 2 10th level पे पढ़ना है, सारे क्लास होंगे। और ये जो बनफूल भाग हम लोग को पढ़ना है, jssc ldc jtet सहायक आचार्य 1 to 5 में हम लोग को पढ़ना है, और भी इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा हेतु। तो आज हम लोग बनफूल भाग 1 पढ़ने से पहले एक नज़र हम लोग बनफूल भाग 1 पुस्तक के बारे में जान लेते हैं, उनके लेखक के परिचय के बारे में जान लेते हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ था, सारे चीज़ अभी हम लोग इसमें जानेंगे, ठीक है। जैसे CGL का टोटल कोर्स अवेलेबल है, नागपुरी और हिंदी पेपर 2 दोनों अवेलेबल है, GK GS paper भी अवेलेबल है। वो आप LDC का तैयारी कर रहे हो या फिर कुछ भी, यानी कि पेपर 2 और पेपर 3 दोनों अवेलेबल है ऑन ad classes app पर। अगर आप साथ में लेते हैं दोनों तो 999 में मिल जाएगा, यानी कि 999 में मिल जाएगा। और अगर साथ में लेते हैं जैसे बनफूल भाग 1 टोटल इसका कोर्स लेते हैं LDC का नागपुरी का, तो 399 लगेंगे, ठीक है। और यहीं आपको जैसे CGL का 499 लगेंगे, लेकिन साथ में लेते हैं दोनों पेपर 1 पेपर 2, तो पेपर 2 और पेपर 3 तो आपको 999 में मिल जाएंगे, ठीक है। उससे पहले चलिए हम लोग एक नज़र बनफूल भाग 1 के बारे में देखते हैं, ठीक है। चलिए, तो बनफूल भाग 1 ये पुस्तक है जिसमें गद्य एवं पद्य यानी कि कहानी और यह कविता संग्रह का पुस्तक है। कहानी और कविता दोनों जो है संग्रह का यह पुस्तक है, दोनों यहाँ है, ठीक है। चलिए यही है। और बनफूल भाग नाम कैसे पड़ा वो सारी बातें अभी हम लोग इसमें जानने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए पहला बात, पहला प्रश्न जो आता है कि ये 11th class का बुक है बनफूल भाग 1। ये पहला प्रश्न क्वेश्चंस, ठीक है, नोट डाउन करते चलिएगा। पहला प्रश्न कि प्रधान संपादक कौन है? डॉक्टर कुमारी बासंती। अभी हम लोग इनके बारे में टोटल जानकारी प्राप्त करेंगे क्योंकि ये, ये बुक का परिचय आज हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग पोएम पढ़ेंगे यानी कि कविता, और उसके बाद कहानी। कहानी में क्या पढ़ेंगे? टोटल कहानी का हिंदी अनुवाद पढ़ेंगे फ्रॉम the lecture, और उसका हम लोग फिर शॉर्ट नोट्स, ठीक है। आपको MCQ से ज़्यादा जो ना अच्छा रहेगा, आपको शॉर्ट नोट्स MCQ के साथ में कराएंगे, ठीक है। अगर आप शॉर्ट नोट्स आपने कर लिया तो आपका एक भी प्रश्न एग्जाम में नहीं छूटेगा, मैं वादा करता हूँ, ठीक है। और मैं सिलेक्शन दिला कर रहूँगा, बस आप यहाँ रहें। और संपादक अगर आपसे पूछे कि बनकेवरा भाग 1 कर संपादक के निम्न में से कौन है कई, हेठे देवल में से कौन है कई, तो उमेश नंद तिवारी, ठीक है, और शकुंतला मिश्र। तो इन लोग के बारे में चलिए हम लोग डिटेल्स जानेंगे, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं। यानी कि डिटेल्स का क्या है कि जन्म है, कहाँ इनका निधन हुआ था, सारी चीज़ अभी हम लोग जानने वाले हैं। तो ये जो है सबसे पहला कुमारी बासंती, ये क्या है? ये प्रधान संपादक हैं, ठीक है। ये बनकेवरा भाग 1 के प्रधान संपादक कौन है आपसे पूछेगा तो कुमारी बासंती, ठीक है, याद रहे, है ना। चलिए, तो इनका जन्म क्या और कैसे हुआ था? तो सिमडेगा के सुदूर अंचल में, ठीक है, सिमडेगा के सुदूर अंचल में रेगारी के पास पोड़ा गांव में मार्च 1950 ईस्वी में कुमारी बासंती का जन्म हुआ था ना। कुमारी बासंती का, डॉक्टर कुमारी बासंती का जन्म कहाँ हुआ था? सिमडेगा जिला में। जिला भी पूछ देता है, एकदम नोट डाउन करते चलेंगे। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? सिमडेगा में, रेगारी, रेंगारी के पास पोड़ा गांव में। कौन सा गांव? पोड़ा गांव में, मार्च 1950 ईस्वी में। समझ में आ गया। इनके द्वारा जो है MA BEd करने के बाद रांची कॉलेज में नागपुरी व्याख्याता के पद पर उनकी नियुक्ति हुई। तो इन्होंने शिक्षा कहाँ तक प्राप्त की? MA और BEd तक। और इनको जो है रांची कॉलेज यानी कि कहाँ के व्याख्याता के पद पर इन्हें नियुक्त किया गया था? तो रांची कॉलेज के व्याख्याता के पद पर इन्हें नियुक्त किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। नागपुरी गीतों की छंद रचना विषय पर इन्होंने PhD भी की थी। देखिए शिक्षा में एक और हम लोग को पॉइंट मिल गया कि इन्होंने PhD भी की थी, किस पर? नागपुरी गीतों की छंद रचना पर। कालक्रम में ये जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग रांची विश्वविद्यालय के अध्यक्ष पद से कुछ दिनों से पहले निवृत्ति हुई है। कहने का अर्थ ये है कि इनके द्वारा जो है जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग रांची विश्वविद्यालय के अध्यक्ष पद पर भी यह रह चुकी थी, ठीक है, रह चुके थे, है ना। अब देखते हैं डॉक्टर कुमारी बासंती ने नागपुरी कहानियों में अच्छा मुकाम बना लिया। बीच बीच में इनके लेख, कविता, कहानी आदि प्रकाशित होते रहते हैं और नागपुरी की कई पुस्तक संपादक इन्होंने किया है। तो ये तो हम लोग कुमारी बासंती के बारे में जान चुके हैं। अब हम लोग चलिए चलते हैं किनके बारे में, तो उमेश नंद तिवारी के बारे में, ठीक है। उमेश नंद तिवारी का जन्म कहाँ हुआ था, सारे नोट डाउन आप करते रहेंगे क्योंकि आप लिख सकते हैं, जब बुक पर ही लिख सकते हैं, जन्म, गांव और जिला, ये चीज़ लिख सकते हैं। अगर माता पिता का मैं नाम बताता हूँ तो माता पिता का भी आपको नाम लिखने हैं, ठीक है। बुक में ही आप लिखते जाइए क्योंकि अभी जो हम आपसे लिखवाएंगे ना सारा बुक में ही आपसे छपवाने वाले हैं, ठीक है। जैसे उमेश नंद तिवारी, उमेश नंद तिवारी का जो जन्म है कब और कहाँ हुआ था, तो देखिए उमेश नंद तिवारी नागपुरी की नई पीढ़ी के सजग कवि हैं, यानी कि आजकल के, ठीक है, लोक लेखक हैं, आलोचक हैं, यानी आलोचनात्मक कोई भी आलोचना। इनका जन्म है मांडर के पास कंदरी गांव में 18/8/1962 को हुआ था, ठीक है। यानी कि इनका जन्म कहाँ हुआ था? मांडर, ठीक है। मांडर कहाँ है? रांची के आसपास है, ठीक है। यहाँ चलते हैं, है ना। <clears throat> तो 18/8/1962 को इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम इनके क्या है? पिता का नाम इनका नोट डाउन, वहीं बुक में ही, बुक के पास बहुत सारा खाली स्थान है। जो ये संपादक हैं, ये क्या चीज़ है? उमेश नंद तिवारी संपादक हैं और एक शकुंतला मिश्र हैं। तो शकुंतला मिश्र के भी बारे में मैं बताऊंगा ना, जिनका देहांत जो है कब हुआ था, यानी इनके पिता आनंद किशोर नंद तिवारी का जो है देहांत कब हुआ था? 1993 में हुआ था। नागपुरी के विशेष प्रेमी और जानकार थे, ठीक है। उमेश नंद तिवारी की माता का नाम क्या था? विंध्यवासिनी देवी, है ना। विंध्यवासिनी देवी इनके माता का नाम था। जो कहाँ रहती थी? ये रहती थी आपके विंध्यवासिनी माता जी रोज रहती थी। कहाँ रहती थी? ये रातू रोड, है ना, रांची में रहती थी, ठीक है। उमेश नंद तिवारी ने आधुनिक नागपुरी के उन्नायक प्रफुल्ल कुमार राय पर पीएचडी की थी, ठीक है। यानी कि प्रफुल्ल कुमार राय जो कवि हैं, है ना, इनके ऊपर ये इन्होंने पीएचडी किया है। नागपुरी व्याकरण, शब्दकोश और रस अलंकार की पुस्तकों के लेखन संपादक में शकुंतला मिश्र के साथ इन्होंने काम किया और अनेक पत्र पत्रिकाएं इन्होंने संपादन किया, ठीक है। अब चलते हैं, आपका जो है क्लास नेक्स्ट की ओर चलता है। जो शकुंतला मिश्र हैं <clears throat> साथ दिए हैं नागपुरी व्याकरण और ये पुस्तक को रचने में उमेश नंद तिवारी और ये दोनों मिलकर संपादन किए हैं। और प्रधान संपादक तो आप जान ही चुके हैं, कमेंट सेक्शन में लिखिए कि क्या है, ठीक है, कौन है, मैं स्टार्टिंग में ही बता दिया हूँ। चलिए शकुंतला मिश्र के बारे में मैं बात बता दूं कि शकुंतला मिश्र का जो है जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था, ठीक है। तो आकाशवाणी रांची में वरीय उद्घोषिका शकुंतला मिश्र नागपुरी भाषा साहित्य की साधना में अपने विद्यार्थी जीवन में निरत हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? नागपुरी पद्य यानी कि गद्य और पद्य। गद्य का अर्थ होता है कहानी, पद्य का अर्थ होता है कविता। व्याकरण और शब्दकोश की रचना संपादन में इनका विशेष योगदान रहा है और यही काम ये उमेश नंद तिवारी के साथ मिलकर किए हैं, ठीक है। जैसे मुंडारी शिक्षा पर भी इनकी एक पुस्तक छपी है, ठीक है, 2011 में प्रकाशित इनका सातों नदी पार उपन्यास बहुत ही फेमस उपन्यास है, ये नोट डाउन कर लीजिएगा। वहीं जो कि सातों नदी पार जो है ये उपन्यास है एक प्रकार, और ये 2011 में प्रकाशित हुआ था। नागपुरी जगत के लिए उत्कृष्ट अवदान है। इन्होंने नागपुरी कहानी को विशेष रूप से समृद्ध किया है। ठीक है, समृद्ध का मतलब एकजुट किया है। और इनके द्वारा क्या हुआ है भाई, देख लेते हैं। इन्होंने नागपुरी में विशेष रूप से समृद्ध किया है। इनके द्वारा संपादित नागपुरी में अनेक पाठ्य पुस्तकें जैसे झारखंड झरोखा से प्रकाशित हुए हैं। कहने का अर्थ यह है कि इनके द्वारा बहुत सारे पुस्तक प्रकाशित किए गए हैं। कहाँ से? झारखंड झरोखा रांची से। शकुंतला मिश्र का जन्म जो है 1/5/1962 में हुआ था। लगभग उमेश नंद तिवारी जब जन्म लिए थे तो उसी वर्ष इनका भी जन्म हुआ था। ठीक है, उनका 8 में हुआ था और इनका 5 में हुआ है। ठीक है, यानी कि 1 मई 1962 को इनका जन्म हुआ था। कौन से जिला में हुआ था इनका जन्म? गुमला गांव के निकट दुंदुरिया, ठीक है, दुंदरिया गांव में इनका हुआ था। यानी कि कौन से, आपसे पूछेगा कि शकुंतला मिश्र का जन्म जो है 1 मई को कौन से जिला में हुआ था, है ना, तो गुमला जिले में हुआ था। 1 मई 1962 को हुआ था दुंदरिया गांव में। इनके पिता का नाम क्या है? जगेश्वर मिश्र ना। आप पिता लिख के लिख लीजिएगा वहीं बुक में ही, बनकेवरा जो है ना, बनफुल_भाग_1 है ना, उसी में आप लिख लीजिएगा ना। उनके सामने पिता का नाम, फिर माता लिखकर, माता का क्या नाम है? जगतारनी दुंदरिया ना। और ये कहाँ रहती थी? वहीं रहती थी, जगतारनी दुंदुरिया में ही रहती थी। शकुंतला मिश्र जो हैं आपके रांची विश्वविद्यालय से नागपुरी में एमए किए हैं। फिलहाल ये रांची में रहती हैं, हेहल रांची में। वर्तमान में कहाँ रहती हैं? हेहल रांची में। रांची विश्वविद्यालय से नागपुरी में एमए किया है इन्होंने। तो आपको तो ये तो बात मालूम ही हो गई। आप लिख लीजिएगा क्या चीज़, आपको लिखने वाला, आपको याद करने वाला जो है, आप देखिए 2011 में सातों नदी पार उपन्यास रचित किए हैं, प्रकाशित किए हैं। इनका सारा पुस्तक झारखंड झरोखा रांची से होता है। इनका जन्म, यानी कि जन्म लिखिएगा आप, जन्म 1 मई 1962 को गुमला जिला दंदुरिया गांव में। पिता लिखकर आप जगेश्वर मिश्र लिखिएगा। उसके बाद माता जगतारनी जो कि दंदुरिया में ही रहते थे। और ये कहाँ से एमए किए थे? और रांची विश्वविद्यालय से। और वर्तमान में कहाँ रहते हैं? हेहल रांची में। तो अब चलिए कि लेखक के बारे में, भाई परिचय की, पुस्तक के परिचय के बारे में हो गया। ठीक है, ये तो हम लोग जान चुके कि भाई देखिए हम लोग इनके बारे में पढ़ चुके, यानी कि प्रधान संपादक कुमारी बसंती, आपको यहाँ जन्म, ठीक है, पिता का नाम मैंने बताया था, पिता करके जन्म करके ऐसे गांव, यहीं पेन से छोटा छोटा इधर भी लिख सकते हैं, बुक में ही आपसे लिखवाएंगे, क्योंकि देखिए अभी जो मैं लिखवाऊंगा सबसे पहले मैं खुद से हिंदी अनुवाद करता हूँ, ठीक है, जिस प्रकार मैं लिखा हूँ वैसे ही आपको बुक में ही लिखने हैं, क्योंकि देखिए मैं कविता से प्रश्न तो आपको कराऊंगा ही, एक कविता से 15 से 20 प्रश्न होंगे, 20 प्रश्न। देखिए अगर आप कविता को ही अच्छे से समझ जाएं और कितने टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं ये समझ जाएं, तो आपको MCQ पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको कविता को पढ़ने के लिए ही सिखा दूंगा ना, ताकि कितना भी MCQ आए तो आप उसे सॉल्व कर सकें ना। अगर कोई भी यूट्यूबर आपको, कोई भी टीचर आपको क्लास करा दे, MCQ करा दे, that's not clear, वो इनफ नहीं है। आपको ये जानना जरूरी है कि MCQ पैदा कहाँ से हो रहा है, उसका जन्म कहाँ से हो रहा है, ठीक है। चलिए, तो इनका जो जन्म है इस प्रकार से आप नोट लिखेंगे, बुक में ही आपको छपने हैं, है ना, आपको अलग से कोई नोट्स नहीं बनाने हैं, आप बुक में ही लिखिए। जैसे उमेश नंद तिवारी, तो इनका जन्म इस प्रकार से डैश करके जन्म, पिता, इस प्रकार शकुंतला मिश्र, तो यहाँ जन्म लिखिएगा, है ना, 1 मई 1962, है ना। उसके बाद पिता, है ना, माता जगतारनी, इस प्रकार से लिखते जाइएगा। और चलिए अभी हम लोग चलते हैं एक कलम, मैं जितना अंडरलाइन किया हूँ उतना ही पढ़ूंगा क्योंकि उतना ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ देखिए, ये मैं सब पहले ये सब जान चुके हैं, लेकिन एक मागधी अपभ्रंश से विकास पावल नागपुरी कर आगे बढ़े में अनार्य भाषा मनक योगदानों खूबे माने रखेला, तो ये मगधी की अपभ्रंश भाषा है। नेक्स्ट, नागपुरी सदान जाति मनक मातृभाषा है के, कहने का अर्थ है जो नागपुरी सदान जाति हैं उनका यह मातृभाषा है, ठीक है। और इसे है ना कई ठो जनजाति मनक कर मातृभाषा और संपर्क भाषा भी इके कहल जाइला, और इके जो है इके संपर्क भाषा का रूप में अपन गरिमा के ये बढ़ाते जाते हैं, है ना। इस पर संपर्क भाषा भी इसे कहा जाता है, है ना, जैसे मुंडारी भाषा, मुंडारी के बीच में, है ना, इस प्रकार से नागपुरी के गीत कर भाषा, बांसुरी कर भाषा और मधुरस कर भाषा जानल जाइला या फिर मानल जाइला। यानी कि नागपुरी को जो है ना किस प्रकार कौन कौन सी भाषा माना जाता है, गीत कर भाषा, बांसुरी कर भाषा, और बांसुरी कर भाषा के कहले है ये भी, और गीत कर भाषा कौन कहले है, इहो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताऊं, क्योंकि मेरा बहुत सारा क्लास करा दिया गया है, ठीक है। और नहीं वही कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछें, आपको वही आंसर दिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ कै ठो जाइत मनक भाषा, यहाँ कुछ नहीं पढ़ना है नागपुरी, ठीक है, जितना अंडरलाइन पढ़ना है उतना ही, क्योंकि ये मैं परिचय दे रहा हूँ। नागवंशी महाराजा मनक शासन काल में नागपुरी सदानी हिया राजभाषा रहे। कहने का अर्थ यह है, ये जो है ना <clears throat> नागपुरी जो है राजभाषा था, ठीक है। एखन तक जानकारी में नागपुरी कर पहल शिष्ट रचना रघुनाथ नृपति कर मिलेला। देखिए नागपुरी कर पहल शिष्ट रचना किसका मिलता है, रघुनाथ नृपति कर।
ठीक है, और चलते हैं नागपुरी पद। नागपुरी पद साहित्य कर विकास शुरू ईसाई पादरी मनक कर हाथ से हो गलक, मतलब उस टाइम से ईसाई के हाथों से हुआ था। सन 1900 के आसपास तक बाइबिल जैसे लैटिन, अंग्रेजी भाषा में लिखल कर अनुवाद नागपुरी भाषा में शुरू करे ना करल गेलक। इस प्रकार से शुरू किया गया 1900 ईस्वी से नागपुरी हिंदी अनुवाद, और आगे चल के इके नागपुरी गद्य विकास कर नाम धरालक। कहने का अर्थ है कि नागपुरी गद्य विकास के रूप में इसे बोला गया। और 1955 से 60 ईस्वी से नागपुरी गद्य और पद साहित्य में दोनों सुंदर उफैन के उठे लगलक। कहने का अर्थ है कि नागपुरी में कहानी और कविता कब से दोनों विकास होने लगा, तो 1955 और 60 ईस्वी से। आकाशवाणी रांची स्थापना 27 जुलाई 1957 को, ये आप याद रखिएगा। आकाशवाणी रांची का स्थापना कब हुआ था? 27 जुलाई 1957 को, क्योंकि ये सब प्रश्न पूछ देते हैं। ठीक है, रांची विश्वविद्यालय रांची में स्नातकोत्तर जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग की स्थापना कब हुई थी? ये प्रश्न बहुत ही धाकड़ प्रश्न है, इसे नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है, या फिर अंडरलाइन कर लेंगे। जनजाति एवं क्षेत्रीय भाषा जुलाई 1980 को, ठीक है। और ये जो है बनफूल भाग 1 11वां क्लास इंटरमीडिएट 1 क्लास 1 के वास्ते ये पाठ्यपुस्तक तैयार करल गेल है, ठीक है। इस प्रकार से जो है बनफूल भाग 1 में झारखंड अधिविद् परिषद जो JSSC ना रांची जैक है ना, झारखंड अधिविद् परिषद जैक रांची के निर्देश के अनुसार बनफूल में बरन बरन कर फूल माने विविध भाव और विद्या का रचना बनकर संकलन करल गेल है। समझ में आएगा ना, बनफूल का अर्थ क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के फूल यहाँ उपस्थित हैं, ठीक है, जिसमें लोकगीत, लोककथा, गीत, कविता, लेख, निबंध संकलन करल गेल है, कहानी, एकांकी, स्मरण सारी चीज है, ठीक है। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं क्या चीज कि बनफूल और सुंदर, देखिए बनफूल भाग 1 कर जन समाज में स्वागत हुई है और बनफूल अपन सुंदर और सुगंध से सब कर मन हृदय के आनंद और उल्लास, चेतना और ज्ञान कर इंजोत से भर दे, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ है। और अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या चीज, ये देखिए पद्य भाग। पद्य का अर्थ होता है कविता, ठीक है, पद्य यानी कविता। आपको मैं ये क्लास करा चुका हूँ। ये सरस्वती वंदना के लेखक क्षितिज कुमार राय हैं, जग भरमाए के लेखक सोबरन राय है। और मैं जो आपको पढ़ाऊंगा किस प्रकार से पढ़ाऊंगा, ये जो है कविता यानी कि कवियों यानी लेखक परिचय के साथ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं लेखक परिचय बताऊंगा, उसके बाद आपका पोएम स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए इस प्रकार से यहाँ जो है कविता टोटली आपके कितने हैं, यहाँ 20 कविता है, ठीक है, टोटल 20 कविता है यहाँ आपका, है ना। ये देखिए 20 कविता है टोटल। पहले तो मैं टोटल कवियों के बारे में बताऊंगा। कहने का अर्थ है कि जैसे ये सरस्वती वंदना पढ़ाना है तो सबसे पहले मैं आपको क्षितिज कुमार राय के बारे में, उनका जन्म कहाँ हुआ था, गांव कहाँ है, ये आपको बताऊंगा। फिर आपको सरस्वती वंदना के बारे में, क्योंकि प्रश्न बहुत बार पूछ चुका है, ठीक है, कि क्षितिज कुमार राय का जन्म कब हुआ था, इस प्रकार से मैं बताऊंगा, टोटली डिटेल्स में बताऊंगा, जो कि आपको पेड कोर्सेज में भी ऐसा क्लास आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए, और दूसरी बात देखिए यहाँ <clears throat> इसमें गद्य भाग, गद्य भाग यानी कि कहानी वाला भाग, कहानी जिसमें है गद्य भाग यानी कहानी, निबंध, उपन्यास, नाटक सारे उपस्थित होते हैं। तो ये कितने हैं? 14 हैं, ठीक है, सारे के बारे में बताऊंगा। और देखिए क्लास 1 स्टार्ट होंगे इस प्रकार से। सरस्वती वंदना आपको इसी प्रकार से बुक में लिखने हैं। कैसे? देखिए यहाँ जैसे मैं इस प्रकार से सरस्वती वीणाधारी हाय रे सुशोभित हंस असवारी, सरस्वती वीणाधारी, इस प्रकार से आपको इस प्रकार से अंडरलाइन करने हैं, ठीक है। और माई सरस्वती है ना, माई सरस्वती हाथ में वीणा लिए हुए हंस पर इतनी सुंदर दिख रही है, लग रही है, आपको डैश देकर इस प्रकार से लिखने हैं। और फिर इसका इस प्रकार से, जिस प्रकार से मैं लिखा हूँ। तो चलिए पहले मैं ये बता दूं कि कैसे लिखे हैं और क्या कौन कविता को किसने लिखा है, ये सब सारी बातें अभी हम लोग जानेंगे, फिर हम लोग वो पढ़ने वाले हैं। और किस प्रकार से प्रश्न पूछता है ये भी मैं आपको बताऊंगा कि 7 टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं कविता से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका मलिन मन किनके द्वारा लिखा गया है? धनी राम बख्शी के द्वारा। अमर शहीद किसके द्वारा? दुबराज मांझी के द्वारा। यहीं शहीद शेख भिखारी किनके द्वारा लिखा गया है? जमालुद्दीन अंसारी, ठीक है, जमालुद्दीन अंसारी के द्वारा शहीद शेख भिखारी लिखा गया है, ठीक है। यहाँ चलते हैं हमरे कर नागपुर, हमरे कर नागपुर कर लिखवैया के है कई? महेश्वर दास गुप्ता यानी कि मुसदी, है ना। पाइलकोट कर लेखक कौन है कई? प्रफुल्ल कुमार राय, प से पाइलकोट और प से प्रफुल्ल कुमार राय। मसाल कर लेखक कौन है कई? मशाल, मैं एक इसका आपको शॉर्ट ट्रिक भी दूंगा, ठीक है। तो मशाल कर लेखक कौन है कई? नईमुद्दीन मिर्दाहा, है ना। यानी कि देखिए मशाल कैसे जलता है? दह दह जलता है। इस प्रकार से मैं एक गांव देहात में हम लोग एक वर्ड जो है हद हदा के, दह दह मतलब कि अत्यधिक होता है, उस प्रकार से यहाँ ना मसाल जला रहे हैं, मसाल नया नया जला रहे हैं, इस प्रकार से आप ट्रिक याद कर सकते हैं कि नईमुद्दीन मिर्दाहा। पझरा, पझरा के लेखक कौन है कई? शिव अवतार चौधरी, यानी कि इनका उपनाम क्या है शिव अवतार चौधरी का? शिवाजी है, ठीक है। नेक्स्ट बाटेक सुख कर लेखक कौन है कई? डॉक्टर काली कुमार सुमन, है ना। बाटेक सुख कर लेखक कौन है कई? काली कुमार सुमन। जागरण गीत कर लेखक कौन है कई? धनेंद्र परवाही। यही आचरा, आचरा मंजू, यानी कि आप तो यहाँ डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं ना कि एक मंजू महिला है और महिला जो है यानी कि आंचरा वो पहनती है, साड़ी पहनती है तो आंचरा भी होगा। Then आंचरा से आपका डॉक्टर मंजू कुमार ज्योत्सना हो जाती है, मंजू ज्योत्सना। मेल मिलाप कर लिखवैया कौन है कई? पांडे दुर्गानाथ राय। अब देखिए यहाँ मेल मिलाप है ना, एक विवाह होता है, विवाह संस्कार, ठीक है। विवाह संस्कार में मेल मिलाप कौन कराते हैं? पंडित लोग कराते हैं, ठीक है, पंडित लोग कराते हैं। तो पांडे लोग यहाँ हम लोग नोट डाउन यहाँ कर सकते हैं, ट्रिक कर सकते हैं, ये ट्रिक है, ठीक है। ये ट्रिक आपको मैं दे दे रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। तो और एक स्पेशली इसका एक ट्रिक वाइज ही होगा जो आपको एकदम कंफर्म याद हो जाएगा, क्योंकि इससे डायरेक्टली प्रश्न पूछता है कि मेल मिलाप कर लिखवैया कौन है के निम्न में से, इस प्रकार से डायरेक्ट आपको पूछ देगा। तो देखिए मेल मिलाप कौन कराते हैं, ठीक है, मेल मिलाप विवाह का कौन कराते हैं? पांडे। तो पांडे दुर्गानाथ राय। वन, वन संत लोग कहाँ रहते हैं? वन में। संत लोग कहाँ रहते हैं? वन में। Then यहाँ से वन कर लिखवैया कौन है कई? संत कुमार पांडे। भगवान का करो कर लेखक कौन है कई? द्वारका नाथ सिन्हा। यही धूरा, धूरा कर लेखक कौन है कई? तो हरीश कुमार चौरसिया, हरीश कुमार चौरसिया ना, हरीश कुमार, यानी कि धूरा यानी कि धूल। देखिए धूल जो है संसार में हर जगह अवेलेबल है, है ना, हर जगह, हर जगह से हरीश आप याद कर सकते हैं। बीता भर पेट यानी कि खाली, है ना, पेट खाली होता है तभी तो आदमी खाता है। बीता भर पेट यानी कि बीता भर पेट, ये इनके लेखक कौन है? डॉक्टर खालिक अहमद। यानी कि पेट से आप, पेट खाली रहता है तब हम लोग खाते हैं, यानी कि खालिक अहमद। नेक्स्ट, किसान कर लेखक कौन है कई? तो बूटन महली, यानी कि बूटन, बूटन से होता है ना, बूट कौन बोता है? किसान ही ना बोता है भाई। बूट यानी कि चना होता है, बूट का जो है ये गांव में बोला जाता है बूट यानी कि चना, ठीक है। तो बूट कौन बोता है? किसान लोग ना। तो किसान का लेखक कौन है कई? किसान कविता का लेखक तो बूटन महली, है ना। माया में भरमाल राम रतन, राम रतन जी। देखिए माया में जो भरमाइल रहता है उसको कौन दूर करते हैं? राम जी। एक ट्रिक है, ठीक है, है ना। तो एक स्वर्वेद महामंदिर है, आप उसे जरूर आप ज्वाइन करेंगे, देखेंगे जाकर, बहुत ही अच्छा है। आपको वहाँ जोश और एक जो होता है ना उत्साह, एक धार्मिक केंद्र है ना, वहाँ आप जरूर जाएं अगर वाराणसी में मौका मिले कभी तो। फुलवारी, फुलवारी जो है इनके ये एक प्रकार का लोकगीत है। आपसे यहाँ देखिए, यहाँ जो है ना ये तीन प्रकार से प्रश्न इससे पूछा जा सकता है कि फुलवारी का है कि, तो एक लोकगीत है, संकलन जो है इनका कौन की है? डॉक्टर कुमारी बसंती। तो हम लोग तो जान चुके हैं कि पहले हम लोग कवि के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग कविता को पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं। ये गद्य भाग जो है 14 है टोटल। सेटरा, सेटरा कहानी कर लिखवैया कौन है कई? सेटरा कहानी कर लिखवैया कौन है कई, है ना? तो सहनी उपेंद्र पाल नहन, इनका उपनाम क्या है? नहन है। बंसी दह, बंसी दह नईमुद्दीन मिर्दाहा। हम लोग ना बंसी दह में जाकर कैसा मछली, बंसी दह यानी कि बंसी लेकर मछली फंसाना है, नया नया मछली फंसाते हैं, नया नया टाइप सीखते हैं तो नया नया से हो गया नईमुद्दीन मिर्दाहा, ठीक है। सुगिया, सुगिया कर लिखो, सुगिया कहानी कर लेखक कौन है कई? शकुंतला मिश्र। स से सुगिया और स से शकुंतला मिश्र, आप याद रखेंगे, ठीक है। मंगरू घरे गणेश देवता, मंगरू घरे गणेश देवता कर लेखक कौन है कई? तो ये पंचम साहू। सिपाही भाई कर सिटी राम अवतार जी, इनके लेखक कौन है कई? तो घरक झगड़ा, घरक झगड़ा कर लेखक कौन है कई? सच्चिदानंद रॉय, है ना। सांझ, सांझ कर लेखक मधुसूदन दुबे। कोड़ा मैत जाबे, है ना, राकेश रमन। भोला कर कमाल कर लेखक कौन है कई? तो केश्वर सेनापति। नागपुरी कर पुजारी, नागपुरी कर पुजारी कर लिखवैया कौन है कई? डॉक्टर सुषमा बारो भैया, है ना। यही चलते हैं। और देखिए प्रीतम मसीह बारो भैया, इनका जो है नागपुरी अनुवाद किए थे शशिकला मिश्र। देखिए नागपुरी कर पुजारी का ही प्रीतम मसीह बारो भैया ना अनुवाद किए ये शशिकला मिश्र। तांत्रिक मनक सिद्ध पीठ छिन्न मस्तिका मंदिर कर ना लेखक कौन है कई? तो डॉक्टर भुवनेश्वर अनुज। प्यार कर लेखक कौन है कई? प्यार कर लिखवैया कौन है कई? डॉक्टर उमेश नंद तिवारी। सेमर कर फूल कर्मदयाल, सोना कर केस, ये संकलन शशिकला मिश्र और यह एक लोक कथा है। तो दोस्तों इस प्रकार से अभी हम लोग पढ़ेंगे। और देखिए मैं अभी आपको ये क्लास नहीं कराऊंगा, ये क्लास से कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं वो चीज़ आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसी प्रकार से नोट डाउन करते रहना है सारी ये का। तो देखिए पहला जो प्रश्न होता है, 7 प्रकार की कविता से प्रश्न पूछा जाता है। मैं सब परिचय में आपको टोटल यही बता दे रहा हूं क्योंकि ये क्लास देखना बहुत ही जरूरी है, ठीक है, विदाउट स्किप किए हुए। जो ये वीडियो देख लेता है उसको मतलब कि प्रश्न गलत हो ही नहीं सकता है, ठीक है। आपको क्वेश्चन रटने नहीं है, कविता को पढ़ने हैं। जितना बार आप कविता पढ़िएगा उतना आपका डाउट क्लियर होगा और एमसीक्यू उतना ही आप बना सकेंगे। क्योंकि देखिए आपको यहाँ से 20 एमसीक्यू दिया गया है, ठीक है, आपको यहाँ से 20 एमसीक्यू दिया गया है ना, 20 एमसीक्यू दिया गया है यहाँ, तो आप क्या देखते हैं, देखने तो आप 20 एमसीक्यू दिया जाता है, मैं पहले ही बता दूंगा आपको किस प्रकार से प्रश्न पूछेगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न आपसे पूछेगा, पहला नोट डाउन करते रहिएगा कॉपी में अपना, ठीक है। पहला जो प्रश्न रहेगा कि सरस्वती वंदना बनकेवरा भाग 1 कर सरस्वती वंदना कर लिखवैया कौन है कई? निम्न में से आपको 3-4 कवियों का, जैसे कि कंचन, प्रफुल्ल कुमार राय, क्षितिज कुमार राय, इस प्रकार से दे देगा। देखिए तो क्षितिज कुमार राय आप यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न क्या है? दूसरा प्रश्न आपसे पूछेगा क्षितिज कुमार राय कर लिखल कविता निम्न में से कौन है कई? 3-4 कविता का नाम, जैसे जग भरमाए, सरस्वती वंदना, दोनों, इनमें से कोई नहीं, इस प्रकार से आपको दे देगा। तो दूसरा प्रश्न आपको लेखक से देगा कि क्षितिज कुमार राय कर निम्न में से कौन कविता लिखल है कई, तो सरस्वती वंदना, ठीक है, सरस्वती वंदना इनके द्वारा जो है पुस्तक लिखा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न क्या है, ठीक है, इस प्रकार से पूछेगा ना। तीसरा प्रश्न क्या है पूछेगा, देखिए, सरस्वती बीनाधारी हाय रे सुशोभित हंस असवारी सरस्वती बीनाधारी, है ना। इस प्रकार से तीन लाइन आपको दे देगा और पूछेगा ना कि ये जो है ये कौन कविता कर पंक्ति है कई। तीसरा प्रश्न हो गया कि ये कौन कविता कर पंक्ति है कई। चौथा प्रश्न क्या होगा कि ये जो कविता है ना, ये कौन कविता से लेवल गेल है के और एकर लेखक कौन है कई। ये चौथा प्रश्न हो गया कि एकर लेखक कौन है कई, ठीक है। और पांचवा प्रश्न जो है, पांचवा प्रश्न, जैसे कि यहां देखिए पांचवा प्रश्न आपसे पूछेगा, पांचवा प्रश्न कि धवल कुसुम सारी पदम सिंहासन प्यारी लटके कुंडल भारी हाय रे प्रफुल्ल बदन सुकुमारी। तो ई पंक्ति में धवल कर अर्थ का है के, है ना, इस प्रकार से पूछ देगा, है ना। तो ऐसे प्रश्न पूछते हैं। और भी मैं आपको बात बताऊंगा। तो ये जो है ना 5 यानी कि 5 और 6 प्रकार के जो है इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। और अत्यधिक जो है प्रश्न आपको ये स्टैंजा है ना 2 से 3 यानी कि ये 2 3 4 स्टैंजा से आप एकदम ध्यान दे दीजिएगा। आप कविता को जितना अच्छे से पढ़िएगा है ना, आपको उतना अच्छे से समझ आएगा। तो ये तो एक परिचय था, मैं एक परिचय बता दिया और ये बहुत ही देखना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट जैसे क्लास करेंगे। और क्लास ये आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं कि सर और आगे का क्लास आना चाहिए। और मैं आप बात बता दूं दोस्तों कि यहाँ जो है संपूर्ण कोर्स आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है पेपर 2 और पेपर 3 का। आप LDC तैयारी या फिर सहायक आचार्य, आपको GK GS का पेपर बहुत ही बेहतरीन दिया जा रहा है शॉर्ट नोट्स के साथ। वो एक बुकलेट है, समझिए, एकदम बहुत ही हैवी है। अगर वो पढ़ लेते हैं, NCERT based है, अगर वो पढ़ लेते हैं आपको एकदम JPSC का PD तक निकाल सकते हैं वो बुक से। ऐसा नोट्स आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है और अभी उसका ऑफर फी है, ठीक है। तो आप उसे जरूर ज्वाइन करें। धन्यवाद watching for this video. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले क्लास में इसी जोश और इसी समर्पण के साथ। जय हिंद, जय भारत।